प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की छठी बैठक की अध्यक्षता की। बैठक का आयोजन वर्चुअल माध्यम से किया गया, जिसमें कृषि अधोसंरचना, विनिर्माण और मानव संसाधन विकास के मुद्दों पर चर्चा की गई। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बैठक की कार्यवाही का संचालन किया। शिमला से इस बैठक में शामिल होते हुए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि पहाड़ी राज्य होने के कारण हिमाचल प्रदेश में अधोसंरचना सृजित करने के लिए अन्य राज्यों की अपेक्षा अधिक धनराशि और संसाधनों की आवश्यकता है। राज्य सरकार हिमाचल को देश का पर्यटन केंद्र बनाने के लिए भरसक प्रयास कर रही है, लेकिन बेहतर हवाई और रेल संपर्क नहीं होने के कारण इसमें समस्याएँ आ रही हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री से आग्रह किया कि मंडी में ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे के निर्माण और कांगड़ा हवाई अड्डे के विस्तार के लिए पर्याप्त आर्थिक सहायता स्वीकृत की जाए। इससे जहाँ पर्यटन गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा, वहीं यह सामरिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार अधोसंरचना विकास को शीर्ष प्राथमिकता प्रदान कर रही है। अटल टनल रोहतांग का निर्माण रिकॉर्ड समय में पूरा करने और इस कार्य में व्यक्तिगत रुचि लेने के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री का आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि इस सुरंग के बनने से लाहौल और पांगी घाटी में लोगों की आजीविका में काफी सुधार हुआ है, क्योंकि हजारों की संख्या में यहाँ पर्यटक पहुँच रहे हैं। जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश का बद्दी क्षेत्र एशिया का सबसे बड़ा फार्मा हब बनकर उभरा है। राज्य में बल्क ड्रग फार्मा पार्क के लिए प्रभावी रूप से कार्य करना आरंभ किया है। इसके अतिरिक्त राज्य में मेडिकल डिवाइसेज मैन्युफैक्चरिंग पार्क और इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग हब के लिए भी प्रयास जारी हैं। उन्होंने प्रधानमंत्री से आग्रह किया कि प्रदेश के लिए इन सभी पार्क को स्वीकृत किया जाए ताकि यहाँ आर्थिक स्थिति में व्यापक परिवर्तन लाया जा सके। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश ने 25 जनवरी 2021 को पूर्ण राज्यत्व के 50 वर्ष पूरे कर लिए हैं और राज्य सरकार ने इस वर्ष को स्वर्ण जयंती के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। उन्होंने कहा कि छोटा राज्य होने के बावजूद हिमाचल प्रदेश में देश के कई बड़े राज्यों को राह दिखाई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री की प्राथमिकता के अनुरूप प्रदेश में सुभाष पालेकर प्राकृतिक खेती योजना कार्यान्वित की जा रही है। इस योजना के अंतर्गत एक लाख से अधिक किसानों को लाभान्वित किया जा चुका है। प्रदेश की विकासात्मक मांगों और आवश्यकताओं को हमेशा ध्यान में रखने के लिए मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री का धन्यवाद किया। उन्होंने कहा कि केंद्र द्वारा प्रदान किया गया 450 करोड़ रुपए का ब्याज मुक्त ऋण प्रदेश के खर्चों को चलाने में बहुत मददगार साबित हुआ है।
हिमाचल भले छोटा प्रदेश है, लेकिन यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ इस प्रकार से हैं कि हमें काम करने में समय भी ज़्यादा लगता है और धन भी ज़्यादा लगता है। जहाँ ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में हमने हिमाचल प्रदेश में काम करने की कोशिश की, उसमें एक अच्छी सफलता हमको हासिल हुई। हम सतारवें नंबर थे, वर्तमान में अभी हम सातवें नंबर पर वहाँ पर आए हैं। एग्रीकल्चर के सेक्टर में हमने प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहन देने की दृष्टि से हमने काम करने की कोशिश की है। हमने हिमाचल प्रदेश की ओर से केंद्र के समक्ष में जो प्रस्ताव रखे हैं, चाहे वो मंडी ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का विषय है, हम चाहेंगे उसमें कि उसमें सहयोग मिले।
और उसके साथ साथ में कांगड़ा का एयरपोर्ट हमारा वो भी बहुत छोटा है, उसके एक्सपेंशन की स्कोप जो है हमने वर्कआउट की है और उसमें सहयोग की आवश्यकता है उस दृष्टि से। और उसमें मैं मानता हूं कि हिमाचल प्रदेश में जो हमारा नालागढ़ का बद्दी का इलाका है, जहां हमारा फार्मा का एक बहुत बड़ा एशिया का नंबर वन फार्मा हब जो है अगर पूरे इसमें है तो हमारे हिमाचल प्रदेश में है। तो वहाँ इस इन दोनों चीज़ों के लिए हमारे पास संभावनाएं उपलब्ध हैं।